है यह लोग दोस्तों पहले तो आप सभीको मेरे प्यार बना नमस्कार मेरे नाम यानि लूर आप देख रहें मेरे यूट्यूब चेंडल गड़वाली छोड़ा आहूप आप सम्मस्त होंगे दोस्तों पहले तो आप सभी को रक्षा बंदन की डेर सारी सुपकाव नहीं और आज देख सोकते हूं कितनी कड़त धूप लग चुकी है कल भी थी और आज तो और ज्यादा लग चुकी है और आज का मौसम कुछ सकाश है आप देख सकते हूं दोस्तों अभी सुवक की ग्यारा बज़ रहे हैं और मैंने कल भी ग्यारा बज़े बिलोगिंग की स्टार्ट की थी और आज भी कर रहा हूं आप देख सकते हूं दोस्तों मैं आप सभी को अपने घर के अगल बगल बताता हूं मतलब क्या क्या है इदर और पहले तो यहां ही नहां पहे रहे एक भीमल का पेड़ और आपको दिखाता हूं मैं रूख देख सकते हो यह है भीमल का पेड़ है और यहां पर केला का पेड़ है आप देख सकते हो पूरी कड़ी की बेल जा चुकी है उपर पेड़ तक कड़ी तो लगी हुई थी उस पर और इस साइट से देख सकते हो फिर से बादल आने लगे हैं शाम को कल बारी सुई थी और मुझे लगता है आज पिर शाम को फिर बारी सोने वाली है और इस साइट देख सकते हो बादल लग चुके और इस साइट अभी तक बादल लगे ही नहीं है इस साइट का मौसम देख सक तो कितना अच्छा हो रखा है और हमारे घर के इधर है बड़ी लोगों अगर और उन्होंने भी यहाँ पर कपड़ी की बेल और थोड़ा बहुत मुंगरी बूत रगी है देख सकते हूँ मैं यहां निचा रखा था और यहां पर देख सकते हुए डॉगी दिखा होगा आपको यह है मॉन्टी है इसका नम और लगभग इसको हो चुके हैं 14-15 साल होने वाले इसको और मुझे लगता है यह तो जाने वाला है कि बहुत साल तक होगे देख सकते हो और यहां से मैं अपना घर बताता हूं किस परकार से दिखता है दोस्तों यह हमारा घर और बड़ी लोगों का घर भी देख सकते हो और यहां पर हमने फूल पूता था लगा रखता देख सकते हो यह है आलू का यहां से इतना सापने दिख रहा है देख सकते हो और यहां पर देख सकते हो यह है कद्दू की बेल और इसी के अंदर है सिंगोरी देख सकते हो इस कद्दू के फूल तो लग चुके हैं लेकिन अभी कद्दू एक भी नहीं लगा इस पर और यहीं पर है देख सकते हो यह है कड़ी नहीं है लेकिन एक खीरा है यह इतना हो चुका है और इस पर भी दो तीन हो लगें यह देखे और कुछ लग रहे हैं देख सकते हो और यहीं पर खड़ी का पेड़ जिस पर यह पूरी बिल जा रिक है उपर तक दोस्तों मैं आर खाता है यहां कट्री लेने के लिए और मैं कट्री लेके चलूंगा घर आप देख सकते हो मैं यह निचाया हो और यह फाइनली यह है दोस्तों आप देख सकते हो यह बहुत छोटी है फिर भी यह तो खी रहा है इसलिए चोटी है ककड़ी होती तो बहुत बड़ी होती और देख सकते हो और यहां ही पर है देख सकते हो मर्च की पाउद भी है और इस पर मर्च लग लग रहे हैं देख सकते हो तो यह बिमाल का पिर और रहा है और रहा है तो यह बिमाल का पिर और यहां पर देख सकते हैं चोटे-छटे दाने और जब यह पक जाएंगे तो एक खाने के लिए होते हैं आपके यहां भी होगे और यहां पर एक डॉगी हो रहा है यह है मक्को इस दिन्रात इहीं पर पड़ा रहता है दोस्तों यह एक सुनलर सा फूल देख सकते हो यह आलू पूल का और इसके नीचे होता है आलो यह वालग फूल होता है दूसरे आलो खाने वाले तो लग होते हैं वह लग पूल सामने वाली पहाड़ी पर देख सकतो फिर से बादल आ चुके हैं यहां तो पूरी तरह से आर